नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम है डौक्टर नीलं शर्मा। इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि टेलमिकाइंड एम टीबलेट का उप्योकिन कंडीशन्स में किया जाता है। Telmikind AM Tablet को कैसे लेना चाहिए और Telmikind AM Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Telmikind AM Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Telmikind AM Tablet को लेना recommended नहीं होता है Telmikind AM Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Telmikind AM Tablet के अंदर salt composition Telmysartan और Amlodipine होता है Telmikind AM Tablet का उपयोग hypertension को ठीक करने के लिए किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का blood pressure अधिक रहता है उन व्यक्तियों में blood pressure को कम करने के लिए Telmikind AM Tablet का उपयोग किया जाता है Telmikind AM Tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने के रिस्क को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वज़ा से kidney failure, heart failure, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का रिस्क अधिक हो जाता है इसके अलावा लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वज़ा से आखों की blood vessel भी damage हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक normal व्यक्ती का blood pressure 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ती का blood pressure उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का blood pressure ज्यादा है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम discuss करेंगे कि tell me kind AM tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में tell me kind AM tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में tell me kind AM tablet की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे सिरदर्ध, शरीर में ठकान होना, उल्पी आने का मन होना, हाथों व पैरों में सूजन, पेट में दर्ध, चपकर आना, घबराहट, दस्थ और नींद अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट की वजह से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट क कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर टेलमिकाइंड ए-म टैबलेट क खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको टेलमिकाइंड एम टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सला के बिना टेलमिकाइंड एम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। और डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंड महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को टेलमिकाइंड एम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टेलमिकाइंड एम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते ह कर साँआ ठापका टेलमिकाज वीडियो को प्लीजिड़ आपके लिए जगर आपका टेलमिकाज।